अगर आप मुसलमान समाज से आते हैं तो हर बार आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि आप भारतीय हैं, अपनी नागरिकता का प्रमाण देना पड़ेगा। ऐसी ही कुछ खबर आ रही है जिसमें अब्दुल करीम टुंडा, जिसको 31 साल बाद रिहा करा गया है, इस पूरी वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएँगे। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। 31 साल बाद अब्दुल करीम टुंडा को बाइज्जत बरी कर दिया गया है। अजमेर के टाडा को अजमेर के टाडा कोर्ट ने उनको बाइज्जत बरी कर दिया गया है और उनके वकील ने भी सीधे तौर पर यह बोल दिया है कि उनके खिलाफ किसी भी तरीके का कोई सबूत नहीं मिला जिससे वे आतंकवादी घोषित हो सके। उनको पूरा बेगुनाह साबित करके अजमेर के टाडा कोर्ट ने उनको बाइज्जत बरी कर दिया गया है। लेकिन सवाल यह है कि 31 साल तक उनको जेल में रखा गया और जो उनके परिवार वाले हैं, उन जो परिवार वाले हैं उनको समाज ने क्या कुछ नहीं बोला होगा। अब सवाल यही है कि, कि 31 साल उनके कौन लौटाएगा। 31 साल जो जेल में उनके कटे हैं और जो बाहर उनके परिवार वालों ने जो कुछ आतंकवादी जिस तरीके की चीजें सुनी होंगी वो कैसे निपट रहे होंगे, उनके परिवार वालों पे क्या बीती होगी वो उनको ही पता होगा। लेकिन 31 साल बाद जब उनको रिहा कर दिया गया है, लेकिन अभी भी समाज और मीडिया वाले उन्हें जीने नहीं दे रहे हैं। उन्नीस सौ तिरानवे का आपको केस पता ही होगा जिसमें सीरियल ब्लास्ट के मामले में अब्दुल करीम टुंडा को गिरफ्तार किया गया था और उन पे आरोप लगाए गए थे कि वो आतंकवादी हैं और उसके बाद उनको 31 साल तक जेल में रखा गया। जेल में उसके बाद उसको आज जो है, जो ये खबर आ रही है, उनको रिहा कर दिया गया है और 31 साल जो है उनके कौन लौटाएगा। इसमें तमाम लोग जो है प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। अंसर इमरान एसआर लिखते हैं, कुछ अरस पहले मैंने बेगुनाह मुसलमानों के सालों साल जेल में आतंकवाद के ठप्पे के साथ जिंदगियां बर्बाद होने पर वीडियो बनाई थी। आज अब्दुल करीम टुंडा के 30 साल पुराने आतंकवाद के केस में बरी होने के बाद हमारी लचर न्याय व्यवस्था पर सवाली सवालिया निशान है। इसमें बीबीसी न्यूज लिखता है, 1993 यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे बम धमाकों के मामले में अभियुक्त अब्दुल करीम टुंडा को कोर्ट ने बरी किया। न्यूज 18 राजस्थान लिखता है, सीरियल बम ब्लास्ट केस में बड़ा फैसला, आतंकी अब्दुल करीम टुंडा बरी। कोर्ट ने दो आतंकवादियों को दोषी माना, आरोपी इरफान और हमीउद्दीन दोषी करार। जिसमें अब्दुल करीम टुंडा, आप सोचिए आतंकवादी अब्दुल करीम, ये जो न्यूज़ 18 है ये लिख रहे हैं आतंकवादी अब्दुल करीम, मतलब कोर्ट ने उनको बोल दिया है कि वो आतंकवादी नहीं है, बाइज्जत बरी कर दिया गया है, लेकिन समाज और मीडिया अभी भी उन्हें आतंकवादी करार देने में ही लगी हैं। उनको बाइज्जत बरी तो कर दिया गया है, लेकिन ये 31 साल बाद जेल से आने के बाद क्या समाज उन्हें अपना पाएगा? क्या समाज उन्हें उसी निगाह से देखेगा कि वो आम आदमी है, आम नागरिक है, आम भारतीय है? ये अभी भी उन्हें उन्हीं उसी निगाह से देखा जाएगा कि ये आतंकवादी हैं, क्योंकि आतंकवादी तो जो 31 साल में उनको साबित नहीं कर पाए, लेकिन 31 साल बाद जेल से निकलने के बाद क्या समाज उन्हें अपना पाएगा? साहिल रजवी लिखते हैं, भारतीय न्याय व्यवस्था की एक और शानदार मिसाल। आज 30 साल पुराने सीरियल ब्लास्ट केस में अब्दुल करीम टुंडा को अजमेर की टाडा कोर्ट ने बरी किया है। एक बेगुनाह व्यक्ति की पूरी उम्र जेल में आतंकवादी के ठप्पे के साथ गुजर जाए और आरोप भी साबित ना हो पाए। इसमें सीधे तौर पर ये बोल रहे हैं कि एक बेगुनाह को 31 साल जेल में काटने पड़े हैं और आरोप भी साबित नहीं हो पाए, फिर उनके बाद उनको 30 साल बाद छोड़ दिया जाता है। जो सच में गुनहगार लोग होते हैं और जो सच में आरोपी होते हैं उनको भारत के सड़कों में घूमने की आज़ादी होती है, लेकिन जो बेकसूर लोग हैं वो 31 साल जेल में बिता देते हैं और उन पर आरोप भी साबित नहीं हो पाते हैं। और उनके बाद अब सवाल हमेशा यही उठ रहा है कि क्या 31 साल जो उन्होंने जेल में काटे हैं उसका जो भुगतान है वो कौन करेगा? 31 साल जो है उनके जो बर्बाद हुए हैं जेल में, उसका जो भुगतान है वो कौन करेगा? और जो समाज है क्या उन्हें अपना पाएगा? और जो मीडिया वाले हैं वो अभी तक उन्हें तमाम चीजें लिख रहे हैं कि उनको बाइज्जत बरी तो कर दिया गया है, लेकिन अभी भी उनके नाम के आगे, अब्दुल करीम टुंडा के नाम के आगे अभी भी आतंकवादी लगाया हुआ है। कह रहे हैं कि आतंकवादी अब्दुल करीम टुंडा हुए बाइज्जत बरी, लेकिन आतंकवादी लगाना ये कहाँ तक सही है कि आतंकवादी उन पे जो आरोप लगे थे वो साबित नहीं हो पाए हैं। उनके वकील ने सीधे तौर पर ये बोल दिया है कि वो आतंकवादी नहीं है और जो भी उन्नीस सौ तिरानवे का जो सीरियल ब्लास्ट हुआ था उसमें उनका कोई हाथ नहीं था। उस पर जो न्यूज़ 18 ने हमको, हम आपको दोबारा पढ़ के सुना देते हैं कि न्यूज़ 18 जो राजस्थान ने यही लिखा था कि सीरियल बम ब्लास्ट केस में बड़ा फैसला, आतंकी अब्दुल करीम, सुनिए, आतंकी अब्दुल करीम टुंडा बरी, कोर्ट ने दो आतंकवादियों को दोषी माना, आरोपी इरफान और हमीउद्दीन दोषी करार। आतंकवादी गति, गतिविधियों में शामिल होने के आरोप में लंबे समय तक जेल में रहने के बाद बरी हुए 16 मुस्लिम युवाओं की कहानी को एकत्रित कर हाल ही में बाइज्जत बरी, एक बाइज्जत बरी करके एक बुक निकाली, इसमें 16 मुस्लिम युवाओं की कहानियों को लिखा गया है, नाम की किताब छपी है। इस किताब के लेखक पत्रकार मनीषा भल्ला और डॉक्टर अलीमुल्ला खान हैं। न्यूज लॉन्ड्री संवाददाता बंसत कुमार ने मनीषा भल्ला और डॉक्टर खान से उनकी किताब को लेकर बातचीत करी थी। भल्ला लोग कहती है कि जब भी कहीं कोई बम धमाका होता है और पुलिस की गाड़ी आसपास से गुजरती है तो ये लोग डर जाते हैं। मीडिया बरी होने के बाद भी इन्हें आतंकी लिखता है। कानपुर के रहने वाले सैयद वासिफ हैदर खान एक बेहतरीन नौकरी करते थे, उन्हें गिरफ्तार किया गया। 9 साल के कानूनी संघर्ष के बाद वे बाइज्जत बरी हुए, लेकिन आज भी मीडिया उन्हें आतंकवादी लिखता है। मतलब सोचिए, कहीं भी बम ब्लास्ट होगा या कहीं भी कुछ होगा तो सीधे तौर पर मुसलमानों को आतंकवादियों की नज़रों से देखा जाता है कि शायद कहीं ना कहीं इनका ही हाथ होगा। और जब उनको बाइज्जत बरी कर दिया जाता है तो मीडिया और समाज उन्हें जीने नहीं देता है। सच्चाई बता रही हैं कि जो सैयद वासिफ हैदर खान है उनकी बेहतरीन नौकरी थी और उनके ऊपर आतंकवादियों का, आतंकवादी का आरोप लगा था, लेकिन उनकी गिरफ्तारी गिरफ्तारी भी हो गई थी, लेकिन 9 साल के संघर्ष के बाद उनको जब बाइज्जत बरी करा गया तो उन्हें अभी तक जो है आतंकवादी इस तरीके के कमेंट आते हैं और आतंकवादी उन्हें अभी भी बोला जाता है। इसमें शहबाज अंजुम लिखते हैं कि 31 साल बाद अब्दुल करीम टुंडा उन्नीस सौ तिरानवे सीरियल ब्लास्ट मामले के सभी आरोपों से बाइज्जत बरी हुए हैं। इतना आसान नहीं है मेरे मुल्क में मुस्लिम होना, अपनी बेगुनाही का सबूत देना उसे 31 साल लगते हैं। इस मुल्क में ऐसे हजारों मुस्लिम हैं जो 30-30 साल जेल में बिताकर बाइज्जत बरी हुए हैं। अजमेर टाडा कोर्ट ने सुनाया फैसला। क्योंकि जो ये सीधे तौर पर बोल रहे हैं कि हमारे मुल्क में आसान नहीं है मुसलमान होना, क्या हमारे मुल्क में मुसलमान होना गुनाह हो गया है? क्योंकि हर बार हमें अपनी भारतीय होने का, अपनी नागरिकता का सबूत देना पड़ रहा है कि हम भारतीय हैं, हम अपने देश के लिए जान देने को तैयार हैं, लेकिन जब भी कोई बम ब्लास्ट होगा या जब भी कोई कहीं कुछ प्रतिक्रियाएं होंगी तो जो है मुसलमानों को टारगेट किया जाएगा, मुसलमानों को 31 साल तक, 9 साल तक जेल में रखा जाएगा और फिर बाइज्जत बरी करा जाएगा, क्योंकि आरोप जो है वो सिद्ध साबित नहीं होते हैं और उसके बाद भी समाज उन्हें अपनाने में समय लगा देता है, उनको उनके टोपी से, उनको उनकी दाढ़ी से जज किया जाता है कि शायद कहीं ना कहीं इनका ही हाथ होगा इन सब मामलों में। क्यों हमारा समाज हमें अपने कपड़ों से, मुसलमानों के कपड़ों से उन्हें जज करता है कि शायद कहीं ना कहीं यही किसी ना किसी आतंकी उसमें शामिल होंगे। क्यों समाज हमें एक निगाह से नहीं देखते? क्यों समाज जो है हमें, हमें हमेशा भारतीय नागरिक होने का प्रमाण देने पे मजबूर कर देता है कि नहीं, हम हमारे देश के लिए जान देने को तैयार हैं। खान सलमान लिखते हैं, 31 साल बाद उन्नीस सौ तिरानवे सीरियल ब्लास्ट मामले के सभी आरोपों से बाइज्जत बरी हुए हैं। वासिम अकरम लिख रहे हैं कि उन्नीस सौ तिरानवे बम धमाकों के मामले में अभियुक्त अब्दुल करीम टुंडा को कोर्ट ने बरी कर दिया है। अब्दुल करीम की गिरफ्तारी के वक्त मीडिया, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक अदालत से पहले ही जज बनकर उन्हें खूंखार आतंकी साबित कर चुके थे। अब अब्दुल करीम टुंडा को कोर्ट ने बरी कर दिया है। अब क्या भारतीय मीडिया अपनी बेशर्मी, बेगैरती और मुस्लिम दुश्मनी के लिए माफी मांगेगी? नहीं, क्योंकि बे-, बेज़मीर लोगों से ऐसी उम्मीद रखना ही बेईमानी है। जहां पर अब्दुल करीम पे जो आरोप लगाए गए थे उसमें अभी तक जज ने फैसला नहीं दिया था। उस टाइम की बात करें जो 31 साल पहले जो वो, जो भी ये धमाका हुआ था उसमें जज ने, कोर्ट ने कोई फैसला नहीं लिया था, लेकिन उससे पहले जो मीडिया है, मीडिया ने ये साबित कर दिया था कि ये खूंखार आतंकवादी है, शायद कहीं ना कहीं इन्हीं का हाथ है ये जो बम ब्लास्ट करने में। और उससे पहले जो हमारी मीडिया है फैसला ले लेती है कि क्या यही आतंकवादी है। अंसार इमरान एसआर लिखते हैं, न्याय व्यवस्था की उत्तम मिसाल। आज 30 साल पुराने सीरियल ब्लास्ट केस में अब्दुल करीम टुंडा को अजमेर की टाडा कोर्ट ने बरी किया है। न्याय की इससे बढ़िया मिसाल मिल सकती है क्या जिसमें एक बेगुनाह व्यक्ति की आधी उम्र जेल में आतंकवादी के ठप्पे के साथ गुजर जाए। इसी तौर पर जो कोर्ट है उनसे सवाल कर रहे हैं कि क्या जो एक बेगुनाह को 31 साल जो जेल में काटने पड़े हैं, अपने आप को आतंकवादी के ठप्पे के साथ बार-बार यही बोला जा रहा है कि कौन लौटाएगा उनके 31 साल, क्योंकि 31 साल में आधी उम्र बीत जाती है, अब कौन लौटाएगा उनके 31 साल, क्योंकि जो है उनको अपनी बेगुनाही का सबूत देने में 31 साल लगे और 31 साल बाद उन्हें बेगुनाह बेगुनाह साबित करके बाइज्जत बरी करा गया है। तो यही थी जो ये BADI KHABAR हम आपको बता रहे थे कि जो उन्नीस सौ तिरानवे के सीरियल ब्लास्ट में उनको जो आतंकवादी घोषित कर दिया गया था और उसके बाद अब 31 साल बाद उनको रिहा कर दिया गया है। तो आपको क्या लगता है, क्या मुसलमान होना गुनाह हो चुका है और जो बार-बार हमें अपने आइडेंटिटी का प्रूफ देना पड़ता है कि नहीं हम भारतीय नागरिक ही हैं, बार-बार प्रमाण देना पड़ता है, और जो मुसलमानों को जज किया जाता है उनके कपड़ों से, क्या समाज में रहना इतना मुश्किल हो गया मुसलमानों के लिए कि वो अपनी बार-बार आइडेंटिटी का प्रूफ देते रहेंगे? इस पे आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।